चलिए तीसरे नंबर के प्रश्न को ध्यान से पढ़ते हैं और सॉल्व करते हैं, ठीक है। क्या बोलता है, दो संख्याओं का गुणनफल बारह है, यदि इनमें से एक संख्या तीन बटे पाँच हो तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक। तो इसको ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद इसको हल करना शुरू करना है। तो सबसे पहले मैं तीसरा का हल ऐसे लिख लेता हूँ, यहाँ पर डैश करते हैं। देखो ऐसे प्रश्नों की शुरुआत हमको किससे करना चाहिए, हमको ऐसे प्रश्नों की शुरुआत माना से करना चाहिए। किससे करना चाहिए, माना से। तो माना, ठीक है। अब जो संख्या हमको ज्ञात करने बोल रहा है ना, उसी को आपको मानना है, है ना। इसमें क्या है, दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए बोल रहा है, तो यहाँ पर हमें मानना क्या है, माना दूसरी संख्या बराबर P बटा Q। अब देखो यहाँ पर P बटा Q क्यों माने हैं, क्योंकि यार ये परिमेय संख्या वाला प्रश्न है, ठीक है। और परिमेय संख्या जो डिफॉल्ट रूप में है वो P बटा Q के रूप में ही परिभाषित होता है, इसलिए इसको P बटा Q मानना है, ठीक है। इसके बाद क्या लिखोगे, तब प्रश्न अनुसार, क्या लिखोगे, प्रश्नानुसार। प्रश्न क्या बोलता है, दो संख्याओं का गुणनफल बारह है, उनमें से एक संख्या तीन बटा पाँच है, दूसरी को आपने p बटा q माना है। तो प्रश्न अनुसार क्या हो जाएगा, तीन बटा पाँच गुना p बटा q बराबर बारह। यही आपका प्रश्न बोलता है। देखो प्रश्न क्या बोलता है, पहली संख्या और दूसरी संख्या का जो गुणनफल है वो बारह है। अब हमें क्या करना है, दूसरी संख्या को ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसके लिए क्या करोगे, ये जो आपका पहली संख्या है ना, इसको हमें दूसरे साइड में भेजना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, दूसरे साइड में भेजना पड़ेगा। तो यहाँ पर है ये p बटा q रह जाएगा, ठीक है। दूसरे साइड में बारह पहले से है, बारह क्या है, पहले से। देखो जब हम कोई ऐसे संख्या को दूसरे साइड में भेजते हैं, जैसे यहाँ पर देखो दोनों संख्याओं के बीच में कौन सा रिलेशन है, गुना। कौन सा रिलेशन है, गुना का। तो जब इसको हम दूसरे साइड में भेजेंगे तो वो दूसरे संख्या के साथ क्या करेगा, भाग करेगा। क्या करेगा, भाग। और इसको क्या बोलते हैं, तिर्यक गुना करना बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, तिर्यक गुना करना बोलते हैं। तो इसको याद रखना, ठीक है, तिर्यक गुना करने पर। फिर से बता रहा हूं, ध्यान से समझो। यदि कोई दो संख्या है, दोनों के बीच में क्या हो रही है, गुना हो रही है, उनमें से एक संख्या को आप दूसरे साइड में ले जा रहे हो, तो वो क्या करेगा, जो वहां पर पहले से जो संख्या है, जैसे ये बारह है, ये पहले से संख्या है, है ना, तो बारह को क्या करेगा, वो भाग देगा, ठीक है। क्या करेगा, वो भाग देगा। इसको थोड़ा सा उल्टा रूप में और समझते हैं, ठीक है।
यहाँ पर ध्यान देना, यदि ये p बटा क्यू पहले रहता और तीन बटा पाँच बाद में रहता, और यहाँ पर जो है कि आपका बारह है पहले से, यदि इस स्थिति में भी यदि हम तीन बटा पाँच को दूसरे साइड में ले जाते हैं तो वो क्या करेगा, वो भाग करेगा। क्या करेगा, भाग। जो पहले से जो संख्या रहेगा उसके साथ वो भाग की प्रक्रिया को निभाएगा। यदि तीन बटा पाँच को मैं दूसरे साइड में भेजूंगा तो वो भाग करेगा। वो क्यों कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर दोनों के बीच में गुना का रिलेशन है। ये तीन बटा पाँच चाहे पीछे हो या फिर आगे हो, दोनों स्थिति में यदि हम उसको दूसरे साइड ले जा रहे हैं तो क्या कर रहा है, भाग कर रहा है। क्या कर रहा है, भाग। इसको याद रखना। लेकिन यह इसके बाद क्या करेंगे हम, इसको नॉर्मल जैसे अभी तक भाग वाले को सॉल्व कर रहे थे ना, वैसे ही सॉल्व करना है। ये जो पहली संख्या है उसको जैसा है वैसे रहने दो, भाग है इसको हम गुना में बदलेंगे। गुना में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, जो सेकंड संख्या वो पलट जाएगा इस तरीके से। इसके बाद आपको ये देखना है कि क्या यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जो आपस में कर सकते हैं, जैसे कि ये तीन एकम तीन, तीन चौक बारह, तो ये इस तरीके से कट गया, ठीक है। अब जो बच गया है ना उसको आपस में गुना कर दो, चार और पाँच बच गए हैं, ये गुना हो जाएंगे तो चार पंचे बीस। अब बटे में तो कोई बचा नहीं तो उसको लिखने की ज़रूरत भी नहीं है, है ना। लेकिन आप लिखोगे, क्यों लिखोगे बताओ, क्योंकि ये परिमेय संख्या के रूप में है, तो मैं इसको बीस बटा एक लिख देता हूँ और ये मेरा आंसर हो जाएगा। चलो प्रश्न नंबर चार को सॉल्व करते हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं हल लिख लेता हूँ, फिर डैश कर लेता हूँ। प्रश्न को ध्यान से पढ़ो, आंसर वहीं पर होता है, ठीक है। और ऐसे प्रश्नों की शुरुआत आप कहाँ से करोगे, माना से करना। क्या दिया है प्रश्न उसको पहले पढ़ लेते हैं। ऋण नौ बटे पाँच को किस परिमेय संख्या से गुना करें कि गुणनफल ऋण ग्यारह प्राप्त हो। तो देखो किस परिमेय संख्या बोल रहा है, तो आपको क्या कहना है, माना वह परिमेय संख्या बराबर p बटा q है। तो ऐसे आपको लिखना है। इसके बाद तब प्रश्न अनुसार, प्रश्नानुसार प्रश्न जो बोल रहा है उसको गणितीय भाषा में लिखना है। प्रश्न क्या बोलता है, ऋण नौ बटे पाँच को किस परिमेय संख्या के साथ गुना करें। कहने का मतलब अपन को गुना करना है p बटा q को इसके साथ, ठीक है। तो हमें गुणनफल कितना प्राप्त हो जाएगा, ऋण ग्यारह प्राप्त होगा, ठीक है।
अब क्या करना है अपन को, यहाँ पर p बटा q का वैल्यू फाइंड करना है। तो p बटा q को अकेला करना पड़ेगा, तो ये जो ऋण नौ बटे पाँच है इसको दूसरे साइड में भेजना पड़ेगा, है ना। दूसरे साइड में भेजेंगे तो p बटा q क्या हो जाएगा, अकेले हो जाएगा। और ये जो ऋण ग्यारह है ना, इसको मैं परिमेय रूप में लिख लेता हूँ यहाँ ऋण ग्यारह बटे एक के रूप में, ठीक है। अब ये जो संख्या है दूसरे साइड में जाएगा, थोड़ा देर पहले पहला प्रश्न में मैंने क्या बताया था, यदि दोनों संख्या आपस में गुना के संबंध में हो तो किसी भी संख्या को दूसरे साइड में भेजो, वो क्या करेगा, दूसरे साइड में जाके भाग करेगा। क्या करेगा, भाग। तो यहाँ पर ऋण नौ बटे पाँच हो जाएगा, ठीक है। चाहो तो इसको कोष्टक में रख सकते हो, नहीं रखना है तो मत रखो, ठीक है, क्योंकि ये जो ऋण है अंश में चले गए, सामने में नहीं। ओके, चलो कोष्टक में रख ही देते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या करना, बराबर का चिन्ह लगाना, ठीक है। ये जो ऋण ग्यारह बटा एक है इसको ऐसा लिख देता हूँ, ये जो भाग है इसको मैं गुना के रूप में बदल देता हूँ। गुना के रूप में बदलूंगा तो ये पाँच ऊपर चले जाएगा और ये जो ऋण नौ है नीचे आ जाएगा। अब ये देखना कि क्या आपस में कोई चीज़ें कर सकती है, यहाँ पर तो कोई चीज़ें नहीं कटेगी क्योंकि यहाँ पर ग्यारह है और नौ आपस में कटेगा नहीं, पाँच और एक आपस में नहीं कटेगा, ठीक है। तो जो जैसा है वैसे रहने दो, अंश का गुना अंश से कर देना है, हर का गुना हर से कर देना है। लेकिन उससे पहले यहाँ पर ऋण का हिसाब करो। देखो यहाँ पर ऋण कितने हैं, यहाँ पर ऋण दो ठोक है, ठीक है। और अपन को पता है यदि ऋण दो ठोक हो और आपस में गुना करो तो क्या हो जाता है, वो धन हो जाता है, ठीक है। इसलिए इसका जो आंसर आएगा वो धन में आएगा। अब ग्यारह का गुना पाँच से करो, ग्यारह पंचे पचपन, नौ और एक का गुना करोगे तो नौ एकम नौ, तो आपको P बटा Q कितना मिला भाई, ऐसा इसको लिखना पड़ता है, ठीक है। पचपन बटा नौ मिला। यहीं पर आप आंसर को क्लोज करना चाहो तो क्लोज कर सकते हो, ठीक है, नहीं तो एक लाइन लिख दो, अतः अभीष्ट संख्या बराबर P बटा Q बराबर पचपन बटे नौ। तो इस तरीके से लास्ट में आप लिख सकते हो, नहीं तो यहीं पर कंप्लीट कर दो तो भी हो जाता है। तो ध्यान से देखो पांचवा नंबर का प्रश्न। पांचवा नंबर का प्रश्न क्या बोलता है, ऋण अट्ठाईस बटा उनचालीस को किस परिमेय संख्या से गुना करें कि गुणनफल तीन बटा सात का गुणन प्रतिलोम प्राप्त हो। तीन बटा सात का गुणन प्रतिलोम प्राप्त हो, ठीक है, समझ आ रहा है। ध्यान से देखो, अपन को तीन बटा सात का गुणन प्रतिलोम प्राप्त करना है। अब प्रश्न को सॉल्व करना शुरू करते हैं, ठीक है। हल पांचवा है, है ना, पांचवा लिख देता हूँ, ठीक है। हल माना वह परिमेय संख्या बराबर p बटा क्यू। माना वह परिमेय संख्या क्या है, p बटा क्यू है, ठीक है। यहाँ पर है लिखना चाहो तो लिख सकते हो, नहीं तो रहने दो। तथा तीन बटा सात का गुणन प्रतिलोम बराबर सात बटे तीन। याद रखना, कोई भी संख्या है उसका जो गुणन प्रतिलोम होता है, यदि आपको ज्ञात करने बोले तो क्या करना, जो अंश में है उसको हर में लिख देना और हर में है उसको अंश में लिख देना, ठीक है। इसके बाद तब प्रश्नानुसार क्या लिखोगे, प्रश्नानुसार। अब देखो ऋण अट्ठाईस बटा उनचालीस है, इसके साथ हमको क्या करना है, p बटा क्यू का गुना करना है। तो हमें क्या प्राप्त होगा, तीन बटे सात का गुणन प्रतिलोम प्राप्त हो, यही लिखा है। इसलिए हम तीन बटा सात को यहाँ पर नहीं लिखेंगे, उसका जो गुणन प्रतिलोम है उसको लिखेंगे। और इसीलिए गुणन प्रतिलोम को आपको पहले से फाइंड करना जरूरी है, ठीक है। इसलिए इस लाइन को मैंने इस लाइन से पहले लिखा है ताकि मैं यहाँ पर उसको डायरेक्टली लिख सकूं। तो ये चीज़ आपको इस प्रश्न में ध्यान देने की ज़रूरत थी, ठीक है। इसके बाद क्या है, सिंपल से अपन को p बटा क्यू का वैल्यू को फाइंड करना है। तो यहाँ पर अपन निर्देशित कर्ता का चिन्ह लगाएंगे, p बटा क्यू है, इसको जैसा है वैसा रहने दो, बराबर का चिन्ह लगाओगे। सेकंड साइड में जो आपकी संख्या है उसको जैसा है वैसा उतार दो। अब फर्स्ट साइड की जो संख्या है, जब उसको दूसरे साइड में ले जाते हैं और यहाँ पर पहले साइड में दोनों संख्याओं के बीच में गुना का रिलेशन है, तो क्या होता है, दूसरे साइड में जाता है तो वो भाग करता है। क्या करता है, भाग करता है। यहाँ पर भाग का चिन्ह लगाएंगे और ये जो संख्या है इसको हम इस तरीके से कोष्टक लगाते हुए लिख देंगे। फिर यहाँ पर बराबर के नीचे बराबर का चिन्ह लगा लेता हूँ। यहाँ पर p बटा क्यू है तो लिख देते हैं, ठीक है, नहीं लिखते हो तो भी चल जाता है, ठीक, फिर भी लिखेंगे, है ना। अब सात बटा तीन है तो सात बटा तीन, ये जो भाग का चिन्ह है ना, इसको हम गुना में बदलेंगे। क्या करेंगे, गुना में। तो ये जो थर्टी नाइन है वो अंश में चले जाएगा, ठीक है, और जो ये ट्वेंटी एट है वो हर में आ जाएगा। अब चाहो तो कोष्टक लगा सकते हो, नहीं लगाना है तो मत लगाओ, चलता है, ठीक है। अब यहाँ पर जो चीज़ें काट सकते हैं उसको काटेंगे। तीन एकम तीन, अब यहाँ पर देखो तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, एकम तीन तिया, ठीक है, कट गया। इसी तरीके से यहाँ पर देखो सात एकम सात, सात चौक अट्ठाईस, ठीक। तो इस तरीके से जो चीज़ें कर सकती ना उसको काट दो। अब यहाँ पर ये देखना है आपको कि ऋण कितने टाइम्स आया है। देखो यहाँ पर पूरे जो चार ठोक संख्या है, सात, तीन, thirty nine and twenty eight, यहाँ पर सिर्फ एक जगह में ऋण है, तो जो हमारा आंसर है वो ना वो ऋणात्मक प्राप्त होगा। क्या प्राप्त होगा? ऋणात्मक। तो मैं सामने में ऋण लिख देता हूँ, ठीक है। और जो बच गए ना उसको आपस में गुना कर दो, तेरह और एक का गुना करोगे तो तेरह हो जाएगा, चार और एक का गुना करोगे तो चार हो जाएगा। तो अपन को अभीष्ट संख्या प्राप्त होती है ऋण तेरह बटा चार। और यहीं पर आंसर को फिनिश कर देना, अलग से कोई लाइन लिखने की जरूरत नहीं है। तो भाई इस पाठ का और इस प्रश्नावली का भी आखिरी प्रश्न है ये, है ना। तो इसको सॉल्व करते हैं। छठवां नंबर का प्रश्न है, मैं यहाँ पर हल लिख लेता हूँ, ठीक है। ध्यान से पढ़ो क्या बोलता है। एक पाठशाला के कुल विद्यार्थियों में से विद्यार्थियों में से पाँच बटा नौ बालक हैं। यदि वहाँ कुल विद्यार्थी 540 हो तो बालिकाओं की संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। ध्यान से देखो, अब यहाँ पर आप माना शब्द का इस्तेमाल नहीं करोगे, ठीक है। यहाँ पर अलग तरीके से सॉल्व होगा, कैसे सॉल्व होगा देखो। हल लिख लिया मैं, फिर उसके बाद दिया है लिख लेते हैं, दिया है, ठीक है। कुल विद्यार्थी की संख्या उसको पहले लिखोगे, कुल विद्यार्थी बराबर 540। अब यहाँ पर देखो कुल विद्यार्थियों में से पाँच बटा नौ बालक हैं, समझ आ रहे हैं। कुल विद्यार्थियों में से पाँच बटा नौ बालक हैं, तो यहाँ पर बालकों की संख्या आपको आसानी से मिल जाएगा। बालकों की संख्या बराबर 540 में से पाँच बटा नौ। अब देखो में से का मतलब क्या होता है, में से का मतलब होता है भाग। क्या होता है? तो में से का मतलब क्या होता है? में से का मतलब होता है भाग, लेकिन यहाँ पर में से का मतलब भाग नहीं है, इसको आपको समझना होगा कैसे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये 540 है, भागित पाँच बटा नौ करते हो, है ना। तो देखो यहाँ पर 540 में से पाँच बटा नौ, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है 540 गुना पाँच बटे नौ। अब देखो में से का मतलब भाग होता है, ऐसा मत समझ लेना, ठीक है। ये शुरू में लिखा होना चाहिए कि भाग दीजिए, तब में से का मतलब भाग होता है, लेकिन यहाँ पर में से का मतलब गुना है, ठीक। अब यहाँ पर इसको हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे।
तो कैसे सॉल्व करोगे? देखो, या तो आप गुना कर लो, फिर नौ से भाग दे दो, या फिर सीधा सीधा जो कर सकते हो उसको काट लो, ठीक है? तो यहाँ पर देखो, नौ एकम नौ नौ छक्के चौवन, नौ शून्यम शून्य, ठीक है? तो अपन को क्या प्राप्त हो जाएगा? साठ गुणित पाँच हो जाएगा। तो यहाँ पर अपन को कितना प्राप्त होगा? पाँच शून्यम शून्य, पाँच छक्के तीस। तो बालकों की संख्या अपन को प्राप्त हो रही है तीन सौ। कितनी प्राप्त हो रही है? तीन सौ। इसलिए बालिका, बालिकाएं की संख्या, यहाँ पर हिंदी में थोड़ा सा लोचा हो जाता है यार, बालिकाओं लिखे कि बालिकाएं लिखे, है ना, ठीक है, बालिकाएं की संख्या। एक चीज थोड़ा सा दिमाग लगाओ कि कुल विद्यार्थी जब बोलता है तो वो उसमें बालक और बालिका के अलावा और कोई आ सकता है क्या? नहीं आ सकता है ना। बालक और बालिका मिलकर ही तो कुल विद्यार्थी हैं, बालक और बालिकाएं मिलकर ही कुल विद्यार्थी हैं। तो बालकों की संख्या अपन को पता चल गया है। यदि हम कुल विद्यार्थी में से बालकों की संख्या को माइनस कर दें तो हमें बालिकाएं की संख्या प्राप्त हो जाएगी, ठीक है। तो कुल विद्यार्थी में से बालकों की संख्या को जब माइनस करोगे तब आपको बालिकाओं की संख्या प्राप्त होगी। चलो भाई, 540 में 300 को घटाएंगे तो कितना मिल जाएगा? 240। तो इस तरीके से ये वाला जो आंसर है वो फिनिश होता है, ठीक है। ये प्रश्नावली भी फिनिश होता है। मुझे पता है कक्षा सातवीं का जो ये शुरुआती वाला जो पार्ट होता है ना, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं यार, इसके कारण ये जो पार्ट दो है उसको कंप्लीट होने में इतना टाइम लग गया। इसके बाद के जो पार्ट है ना वो छोटे-छोटे, वो जल्दी-जल्दी कंप्लीट होंगे, ठीक है। तो आप लोग मेरे चैनल के साथ बने रहो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, मैं पूरा वीडियो डालूंगा कम से कम इस साल के लास्ट तक। ये साल का जो शिक्षा सत्र चलता है ना, वो शिक्षा सत्र तक पूरा कंप्लीट हो जाएगा आपका सातवीं का, बहुत अच्छे से होगा। और आठवीं के वीडियो भी डल रहे हैं तो अगले साल का भी आपका हो गया, आप लोग अगले साल आराम से आठवीं कक्षा को पूरा तैयारी कर सकते हो। तो चैनल के साथ बने रहना, अच्छे से पढ़ाई करो, नोट्स बनाते जाओ। Best of luck, thank you.